Hey hi friends, hope so आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। स्वागत है आप सबका मेरे एक न्यू वीडियो में। मेरे पास काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के डाउट्स आ रहे थे कि सर हमें एसएपी का कोर्स करना है, एसएपी की बैच कब से स्टार्ट हो रही है, क्या कंटेंट रहेंगे। तो आज फिर मैं आप सबके साथ हूँ मेरे गुरु इरशाद सर, जिन्होंने मुझे एसएपी में काफ़ी गाइडेंस किया और अभी भी सर करते रहते हैं। सो, मुझे इरशाद सर से बेस्ट फैकल्टी कोई नहीं लगते एसएपी के मामले में, क्योंकि इनका पढ़ाने का स्टाइल प्लस सबसे बड़ी बात होती है सपोर्ट, जो सर हमेशा अवेलेबल रहते हैं। तो मैं थोड़ा सा इरशाद सर के बारे में आप सबको इंट्रो कर देता हूँ। इरशाद सर एट इयर्स प्लस से एसएपी फील्ड में एज ए कंसल्टेंट काम कर रहे हैं। सर ने एमबीए कर रखा है। इसके बाद मैं आपको बताऊं, सर ने बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज में काम कर रखा है, जैसे Genpact, IBM, PwC, Mercedes Benz and other companies में। अपार्ट फ्रॉम this sir ने फॉरेन प्रोजेक्ट्स भी हैंडल किए। एसएपी में मल्टीपल लेवल्स के प्रोजेक्ट्स होते हैं, like implementation, roll out project, support. So sir ने हर डिफरेंट टाइप्स के प्रोजेक्ट पे काम किया है। तो जब आप सर से क्लासेस लोगे तो आपको रियल टाइम एक्सपोजर मिलेगा based on the project. So hi sir, कैसे हो आप?
Hi, hi Rohan, I am good. What about you?
Sir मैं बहुत अच्छा हूँ, thank you कि आप मेरे प्लेटफॉर्म पे आए एंड बच्चों को फिर से गाइडेंस कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। यस यस, एक्चुअली काफ़ी लास्ट पिछले कुछ महीनों से मैं समय नहीं दे पा रहा था क्योंकि एक्चुअली काम काफ़ी ज़्यादा हो चुका था और अ, साथ ही साथ क्या माइग्रेशन अभी आजकल कुछ ज़्यादा ही चल रहा है क्योंकि आपको भी पता है कि ईसीसी अब <clears throat> कुछ समय बाद जो है एसएपी ईसीसी मतलब ओल्ड वर्जन जो है कि अब सपोर्ट देना बंद कर देगी।
राइट।
तो ज़्यादातर कंपनीज क्या है कि एस फॉर हाना में जा रही हैं। तो बहुत सारे प्रोजेक्ट्स थे, इम्प्लीमेंटेशन प्रोजेक्ट चल रहा था। बीच में यहाँ पे मेरे को दुबई भी जाना पड़ गया ऑफिस के वर्क से ही, तो नहीं दे पाया।
राइट।
मैं इसके लिए सॉरी कहना चाहूंगा, आप बहुत दिन से बोल रहे थे लेकिन मैं नहीं आ पा रहा था, लेकिन अभी आ गया हूँ। और बताइए आप कैसे हो?
सर मैं बहुत अच्छा हूँ। लाइक सर एक जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है, लाइक एक कंफ्यूजन ये भी रहता है कि एसएपी में एक फीको मॉड्यूल है, एक कंट्रोलिंग का अलग से, ठीक है।
हाँ हाँ।
तो एफआई और सीओ में बच्चों को कौन से मॉड्यूल को पहले चूज आउट करना चाहिए?
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। अभी देखिए, नॉर्मली अगर हम इसकी बात करें तो हम हर जगह देखते हैं, लिख पढ़ते हैं, सुनते हैं लोगों से कि फीको मॉड्यूल, फीको, ऐसा लगता है जैसे कि वो दोनों एक ही है।
हम्म।
ठीक है, बट इसके दो अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट टर्म्स हैं। फर्स्ट थिंग्स अगर मैं बात करूं तो अगर एफ आई ए का different module, CO is a different module. अब एफ आई की अगर मैं बात करूं तो एफ आई में वो सारी एक्टिविटीज आती हैं जो external activities of the company होती हैं। जो एक्सटर्नल एक्टिविटीज जैसे कि सपोज, जैसे कि टैक्स से रिलेटेड हो गया, टैक्स रेगुलेशन हो गया, टैक्स के लिए जो हमें अथॉरिटी लेनी पड़ती है गवर्नमेंट ऑफ, उसके बाद ये अगर मैं बात करूँ बैलेंस शीट जो है हमें कि फ्लैश आउट करना होता है गवर्नमेंट को, या फिर जो भी इनके सब मॉड्यूल्स हैं एफ आई में, वो सारे के सारे इंटरनल एक्सटर्नल एक्टिविटीज होती हैं। अब अगर मैं सीओ की बात करूँ तो सीओ CO is cover all internal activities of the company, ठीक है। या फिर आप यूँ समझ लो F I is a stand for a financial accounting, CO CO is a stand for a cost accounting, और we can say it's a management accounting. तो मैनेजमेंट अकाउंटिंग, कॉस्ट अकाउंटिंग का तो वो इंटरनली एक्टिविटीज से ही काम होता है कि departments क्या होंगे, कॉस्ट सेंटर कौन से होने वाले हैं, प्रॉफिट सेंटर कौन से होने वाले हैं, ठीक है।
Right
Then उसके बाद प्रोडक्ट कॉस्टिंग, कोई भी चीज़ अगर मैं कोई मेरी कोई कंपनी है, मैं अगर कोई प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करने जा रहा हूँ तो उसके पीछे मैं प्लान कॉस्ट निकालूँगा, then actual cost मेरी क्या होगी, मैं मार्केट में कितना सेल करूँगा, ठीक है। All these activities are belonging with the internal activities, ठीक है।
right.
यहाँ पे एक्सटर्नल से कोई मतलब नहीं है। तो एफ आई एंड सी ओ और both are are different things and both are are different parts. However हम अगर बात करते हैं कि फीको फीको फीको, बट वो होता दोनों अलग अलग है। और किसके लिए ये बेटर होगा, अगर आप जैसे कि क्वेश्चन पूछा आपने, तो अगर देखो अगर मैं बात बताऊँ, अगर कोई बंदा अगर पहले से अगर कोई बिल्कुल फ्रेशर है या फिर ऐसा लगता है कि अदर देन सीएमए है, ठीक है, अगर मैं सीएमए की बात करूँ क्योंकि आप भी सीएमए फील्ड से ही हो, तो सीएमए को स्पेशली फोकस किया जाता है कॉस्टिंग की तरफ, क्योंकि जो हम एजुकेशन लिए होते हैं ना वो आगे जाके कहीं ना कहीं वो हमारे प्रोफाइल में मैच करता है और वो इनबिल्ड होता है, और उससे क्या होता है कि हमारी ये करेक्टरिस्टिक्स हमारी बढ़ती हैं, ठीक है।
Okay.
तो अब हम सीएमए तो हैं, अब जो भी सीएमए गाइस है उनके लिए तो कॉस्टिंग तो अच्छा है, कॉस्टिंग तो बेस्ट है।
Right.
तो अगर करियर बनाना है तो कॉस्टिंग में, और कॉस्टिंग में सबसे अच्छी चीज ये है कि अभी स्कोप बहुत अच्छा खासा है। क्या ना कि कंसल्टेंट जल्दी नहीं मिलते, बहुत ही गिने चुने लोग जो कंसल्टेंट है जो मार्केट में अवेलेबल है, और है भी तो उनका डिमांड ज्यादा है। तो कहने का मतलब ये है कि अभी मार्केट का तो एसएपी का ये सिचुएशन हो गया है कि कहते हैं ना कि डिमांड वर्सेस सप्लाई, हाँ वो तो अभी जितनी डिमांड है ना उतना सप्लाई हो भी नहीं पा रहा, और उसके वजह से क्या होता है कि सैलरी भी अच्छी मिल जाती है।
डिमांड सप्लाई का जो रिलेशन या सो डिमांड ज्यादा है, सप्लाई कम है।
बट लेकिन मैं ये कहूँगा कि अगर आप फ्रेशर हो, आपको अगर एसएपी नहीं आता है या आप फर्स्ट टाइम अभी सोच रहे हो, तो मैं कहूँगा कि पहले आप एफआई करो, क्योंकि एफआई में क्या होता है कि पहले बेसिक थिंग्स क्लियर होते हैं, ठीक है। ठीक है, कॉस्टिंग हम बाद में करेंगे, सब कुछ करेंगे, लेकिन पहले एफआई ज्यादा जरूरी है। और एफआई भी सीओ से कम नहीं है, उसका भी स्कोप बहुत अच्छा है मार्केट में, इसकी अपॉर्चुनिटीज बहुत ज्यादा है, जबकि मुझे जबकि सीओ से ज्यादा अपॉर्चुनिटीज तो एफआई में है, क्योंकि सीओ कॉस्टिंग कौन करेगा भाई, मैन्युफैक्चरिंग कंपनी जो किसी ना किसी प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चरिंग कर रही है।
राइट।
एफआई किसको चाहिए, सबको चाहिए, चाहे वो सर्विस हो, चाहे प्रोडक्ट बेस हो, चाहे छोटी हो, चाहे बड़ी हो, चाहे किसी भी स्केल की हो, एफआई तो सबका है।
हम्म।
कहीं कहीं ऐसा होता है कि अब जैसे अब जैसे मेरी एक कंपनी थी जिसे मैंने काम भी किया है, तो उसका क्या था कि पावर प्लांट, तो पावर प्लांट में क्या था कि मैन्युफैक्चरिंग का तो कुछ था ही नहीं, सीओ का कोई काम ही नहीं था, बट वहाँ पे क्या फाइनेंस का काम था, तो फाइनेंस का तो हर जगह काम है, तो अपॉर्चुनिटी तो बेस्ट तो, तो फाइनेंस भी अच्छा है।
और अगर मुझसे अगर कोई पूछे तो अगर मैं यही कहूंगा कि अगर आपको बिल्कुल भी एक्सपीरियंस नहीं है और अभी नया ज्वाइन करने जा रहे हो तो आपके लिए बेस्ट होगा F I F I first. ठीक है, थोड़ा सा एक्सपीरियंस ले लो, नॉलेज ले लो, then उसके बाद सीओ में आप मूव हो सकते हो। लेकिन अगर बेस ही नहीं क्लियर होगा तो फिर समझ रहे हो दिक्कत तो हो ही जाएगी।
सो बात
हाँ ये है।
सो मतलब पहले एफ आई कंप्लीट करे अगर जाना चाहते हैं, सीओ में भी जाना चाहते हैं तो एफ आई उनको करना पड़ेगा, राइट? एंड then वो फ्यूचर में वो सी, हाँ, तो बेस्ट रहेगा।
हम्म, अगर वो करते हैं तो बेस्ट है, बहुत जल्दी से कैप्चर कर सकते हैं, अपनी स्किल को इनबिल्ड कर लोगे, क्योंकि बेसिक अगर आपको पहले से पता होगा ना तो क्या होगा ना, एसएपी का बेसिक अगर पता होगा ना तो आप आगे भी बहुत तेजी से ग्रो कर सकते हो।
हम्म।
ठीक है, लेकिन अगर आपको बेसिक ही नहीं पता, ठीक है, तो आगे ग्रो करने में हमें थोड़ा सा इश्यूज आते हैं।
या राइट राइट। डिफिकल्ट होगा। ओके।
हाँ ये चीजें होती।
सो सर अगर एफ आई का कोर्स बच्चे करते हैं तो अप्रोक्स कितने महीने में उनका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा?
हम्म। देखिए अगर मैं कोर्स की बात करूं तो फोर मंथ उसमें भी लगते हैं। ठीक है, क्योंकि एफआई का तो चैप्टर बहुत बड़ा है, बहुत सारे टॉपिक्स है, सीओ से भी ज्यादा बड़ा है। ठीक है, लेकिन फोर मंथ इसमें मान के चलो कि फोर मंथ लग जाएंगे इसमें।
ओके। एंड सर जो क्लासेज होंगी वो सैटरडे संडे में होगी, राइट?
ठीक है, हाँ वो सिर्फ सैटरडे संडे ही क्लासेस होंगी, वर्चुअल होंगी। और जो भी क्लासेस होंगी उसकी वीडियोस जैसे पहले मैं देता था लोगों को, ठीक है, जो भी हमने पढ़ा उस वीडियोस को हमने उनको दे देते हैं, शेयर कर देते हैं।
हम्म।
उन वीडियोस को वो लाइफ टाइम एक्सेस कर सकते हैं, डाउनलोड कर ले, सेव कर ले अपने मोबाइल में, लैपटॉप में, या हार्ड हार्ड ड्राइव में, या कहीं पे भी कर सकते हैं और लाइफ टाइम एक्सेस कर सकते हैं।
ओके।
क्योंकि अ, अ, याद है रोहन, हम लोग लास्ट टाइम में थे तो किसी बंदे का भी था, एक क्वेश्चन था कि सर कुछ लोग ऐसे हैं जो कि वीडियोस की ना वो लिमिटेड होता है, वो टाइमिंग पीरियड है फिफ्टीन डेज में वो लैप्स हो जाएगा, ट्वेंटी डेज में लैप्स हो जाएगा।
हम्म। राइट राइट।
तो हमारे पास तो वैसा है नहीं, हम लोग वैसा नहीं दे, ले लो आप हंड्रेड परसेंट, अब भाई आपका है, आपने मेहनत किया। क्योंकि होता क्या है ना कि हम फिफ्टीन डेज टेन डेज में या फिर वन मंथ ही ले लो, नहीं हो पाता कवर। हर चीज सीख पाना बहुत मुश्किल है, वो चीज हमें कभी भी जरूरत पड़ सकती है, जॉब के बाद भी जरूरत पड़ सकती है, कोई मैटर फंस गया उस वीडियो को गए देख लिए।
राइट।
ठीक है, तो होता क्या है कि हम लाइफ टाइम एक्सेस देते हैं, ये सबसे अच्छी चीज है।
ये तो है।
ठीक है, तो यहाँ पे लैप्स ऑप्स होने का या फिर डिलीट होने का या कोई ऑप्शन वो नहीं होता।
ये तो है। हाँ, और दूसरा ये कि जित, जितने भी टॉपिक्स आप पढ़ते हो सारे टॉपिक्स आप एक साथ अपने जॉब में भी नहीं यूज करते, कुछ टॉपिक होगा जो छह महीने बाद यूज करोगे, कुछ एक साल बाद यूज करोगे, तो इसलिए भी।
और बताइए। हाँ वही वही वही, और हमें याद भी नहीं रहता फिर, हाँ उसको भूल जाते हैं। जब हमें अरे ऊपर आता है कि वो अब तो इस- ये टॉपिक पे काम करना है या ये हमारा काम है, तो हम क्या कर सकते हैं, उस वीडियो को एक बार गो थ्रू कर लेंगे तो हमारा रिवीजन हो जाता है वहां पे। ठीक है, हम जल्दी कर लेते हैं।
ओके सर, नेक्स्ट क्वेश्चन एक और भी रहता है बच्चों का कि सर हम प्रैक्टिस कैसे करेंगे जब आप क्लासेस प्रोवाइड करोगे, तो प्रैक्टिस के लिए क्या सिस्टम रहेगा हमारे पास, हमें सर्वर मिलेगा प्रैक्टिस करने के लिए?
ये है। हम्म बिल्कुल बिल्कुल, सर्वर हम आपको देंगे, प्रैक्टिस सर्वर होगा जो कि वो सिक्स मंथ का होगा, जो कि वो एक तरह से कहूँ तो फ्री है, इसका कुछ एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है। सिक्स मंथ का आपको हमारे तरफ से होगा। आफ्टर सिक्स मंथ आपको अगर आपको बाय करना होगा तो बाय कर लेना। ठीक है, तो ये ऑप्शन है, सिक्स मंथ तक हम देते हैं। और उसी सर्वर पे क्या होगा कि मैं भी आपको बताऊंगा, समझाऊंगा, एक कंपनी क्रिएट करूंगा एज ए इनिशियल लेवल पे।
और वो इनिशियल लेवल पे धीरे धीरे आगे बढ़ते जाएंगे। आप वन बाय स्टेप को वीडियो देखते जाओ, समझते जाओ और आप उससे प्रैक्टिस करते जाओ उसी सर्वर पे।
ओके। ओके। सो सर एक चीज और, लाइक जैसे आप एसएपी में जब काम करते हो तो बहुत सारे एरर्स आते हैं आपको, तो आप उस स्टेप में स्टक कर जाते हो उस एरर्स की वजह से, तो क्या उसमें आप सपोर्ट बच्चों को करते हो?
हाँ हाँ हाँ। तो बिल्कुल बिल्कुल, ये तो करना ही पड़ेगा हमें। ये तो आपको भी पता है, ठीक है, आपका तो कोर्स बहुत पहले खत्म हो गया, आप जॉब भी करने लगे, सब कुछ हो गया, लेकिन अगर कभी जरूरत पड़ती है तो आप मेरे से भी कोई पूछ लेते हो कि सर मैं यहाँ पे स्टक हो गया हूँ।
या राइट है। या
तो देखिए ये तो करना ही पड़ेगा, और ये मुझे अच्छा भी लगता है कि अगर कोई मुझसे पूछे, क्योंकि मैं भी तो कुछ, मेरा भी तो रिविजन हो जा रहा है, मैं भी सीख ले रहा हूँ।
राइट।
और मैं तो ये चाहूंगा कि मेरे मेरे से टच में जितने भी बंदे हों या जितने भी लड़के हों, मन लगा के मेहनत करें और मन लगा के हर जगह हर लोग सक्सेस हो जाएं। क्योंकि जब सक्सेस होंगे कभी ना कभी वो मेरा नाम लेंगे तो खुद लगेगा कि चलो हमने किसी के लिए अच्छा किया।
राइट।
तो इन चीजों से अगर मैं कहूँ तो वो है।
राइट राइट।
तो सपोर्ट की बात है तो सपोर्ट 24/7 है। कोई जरूरी नहीं है कि सैटरडे संडे क्लास होगा तो एरर आया या कोई इशू आया तो सैटरडे संडे ही पूछना है, बीच में भी आप पूछो 24/7। एक्चुअली रोहन, हम लोग क्या करते हैं ना कि व्हाट्सअप ग्रुप क्रिएट कर लेते हैं, आपको तो पता ही है बैच का जो भी होता है उसको व्हाट्सअप ग्रुप क्रिएट कर लेते हैं।
हम्म हम्म।
कहीं पे भी अगर कुछ भी अगर उनका किसी का भी इशू फंसता है तो मेरा फंडा ये है कि आप सीधे स्क्रीनशॉट लो या फिर उसका पिक लो और उसको व्हाट्सअप ग्रुप में भेज दो। तो इससे क्या होगा कि जब मैं वहां पे कहीं भी रहूंगा, मैं अगर ऑफिस में हूँ या कहीं भी हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं आपने मुझे भेजा और मैं तुरंत आपको रिप्लाई कर दूँ। समटाइम मैं भी बिजी हूँ, मीटिंग में हूँ, कुछ भी हूँ, लेकिन जब भी मैं देखूंगा आपको रिप्लाई कर दूंगा, उसी ग्रुप में करूंगा, ताकि आपके थ्रू जो और भी है ग्रुप में जितने भी स्टूडेंट हैं सबको पता चल जाए, सब सीख जाए।
Right right.
ठीक है, तो इस तरीके से 24/7 समझ लो, तो कभी भी आप भेज दो, मैं जब भी फ्री रहूंगा मैं कर दूंगा।
Okay sir. Sir एक चीज और, लाइक एक क्वेश्चन होता है कि हमें कोर्स कंप्लीट करने के बाद हमें कोई सर्टिफिकेट मिलेगा कोर्स का?
हम्म। हाँ हाँ, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। अब अ, मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि अ, देखिए अगर मैं एसएपी की बात करूं, ठीक है, तो सर्टिफिकेट हम देते हैं जो कि हमारे इंस्टीट्यूट से होगा। हमारा जो इंस्टीट्यूट है आईटेक लैब, वहाँ की तरफ से होगा। अब रोहन, में एक अ, लोगों में बहुत सारे मिथ है मार्केट में कि एसएपी सर्टिफिकेशन सर्टिफिकेशन, तो वो जो सर्टिफिकेशन होता है वो वो एक दूसरा सर्टिफिकेशन होता है।
राइट।
अगर आप उसको सोच रहे हो तो वो एक ग्लोबली होता है और एसएपी कंपनी ही करवाती है। ठीक है, उसके एक अच्छा चार्जेस देना होता है, लगभग 55,000 अप्रॉक्स है। 55,000 आप सर्टिफिकेशन के लिए दोगे, देन उसके बाद क्या होगा कि आप फिफ्टी उसको वन ईयर का वैलिडिटी होगा और सिक्स अटेम्प्ट मिलेंगे, या फिर अगर आप वन अटेम्प्ट वाला लेना चाहते हो तो 17 टू 18,000 के लमसम है, अप्रॉक्स 20 मान लो।
हम्म। राइट राइट।
तो वो लेकर के इसमें वन ही अटेम्प्ट अटेम्प्ट के लिए।
सिर्फ सिर्फ एग्जाम पेपर अटेम्प्ट के लिए, हाँ।
बट होता क्या है ना कि रोहन देखो, मेरा मानना यह है कि अगर कोई बंदा फ्रेशर है ठीक है, अगर कोई बंदा फ्रेशर है या फर्स्ट टाइम एसएपी में है तो मैं सर्टिफिकेशन के लिए नहीं कहूँगा, क्योंकि कोई जरूरी नहीं है कि इतना पैसा लगाओ, पहले आप नॉलेज लो, क्योंकि नॉलेज जरूरी है, सर्टिफिकेट जरूरी नहीं लगता। आपको भी पता है, सबको पता है कि रिजल्ट मायने नहीं रखता, हमें नॉलेज मायने रखता है। कल को अगर आप किसी कंपनी में अगर जाते भी हो, वहां पे सर्टिफिकेशन है, अच्छा है, ठीक है, लेकिन वहां सर्टिफिकेशन देख करके आपको जॉब नहीं दी जाएगी, वहां पे आपकी नॉलेज देख करके जी जॉब जाएगी। ठीक है, अगर नॉलेज होगा तो सब कुछ ठीक है, अगर नॉलेज नहीं है तो सर्टिफिकेशन भी बेकार है। तो मेरा सजेशन ये होता है जितने भी जो नए बंदे हैं उनको मैं ये सजेस्ट करता हूँ, अभी आप सर्टिफिकेशन और इतना पैसा लगाने की जरूरत नहीं, अभी आप नॉलेज गेन करो, उसको सीखो, उसको समझो और ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करो और जॉब लो। एक बार आप एंटर कर जाओ, जब आपकी सैलरी साल भर में या फिर एक साल ले लो या फिर डेढ़ साल ले लो, अगर लाख प्लस या तक हो जाती है, टी या एटी थाउजेंड पर मंथ हो जाती है या फिर अराउंड वन लाख रुपीज हो जाती है, तब आपको लगे कि अब ये समय सही समय आ गया है, अब कंपनी भी स्विच करना है, तो एक काम करते हैं अब सर्टिफिकेशन कर लेते हैं। तो उस समय करने पे फायदा है। और ये भी एक चीज है, बहुत सारी कंपनियां कहती हैं कि हम ही सर्टिफिकेशन करा देंगे आपको, ये फैसिलिटीज देती हैं कंपनीज।
ये तो है।
ठीक है, तो वहां पे हमारा उसका भी बच गया। तो हमारा मेन फोकस होना चाहिए कि अभी हम एंट्रेंस लें एसएपी में, क्योंकि एसएपी की दुनिया बहुत बड़ी है, पैसे बहुत हैं।
राइट।
ठीक है, स्काई हैज नो लिमिट वो वाला फंडा है यहाँ पे, एक बार बस घुस गए तो आपको कितना कमाना है ये आपके ऊपर है। समझ गया।
राइट राइट सर। सर एक चीज और लाइक बच्चों का ये भी रहता है कि सर अगर हमें इंटरव्यू जॉब प्रिपरेशन के लिए रिगार्डिंग लाइक हम कोर्स कर ले, उसके बाद क्या हमें जॉब प्लेसमेंट या सपोर्ट कुछ मिलेगा?
बिल्कुल बिल्कुल। अगर मैं उसकी बात करूँ तो देखिए हर तरह के मटेरियल्स मैं अवेलेबल करवाता हूँ। प्लस साथ में क्या होता है कि इंटरव्यू क्वेश्चंस के मटेरियल्स होते हैं कि इंटरव्यू में किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। Then उसके बाद इंटरव्यू क्वेश्चन मेरे साथ लग करके मैं उनके पीछे करवाता हूँ। कैसे आपको उनको अप्लाई करना है, सीवीज सीवीज कैसे बनना है, उनकी प्रोफाइल से मैच होना चाहिए, कैसे बनाओ कि सीवी लाओ, क्या करें हम कि हम क्या करें कि कैसे नौकरी डॉट कॉम पे उसमें हम क्या करें कि हमें बार बार कॉल आए, रोज कॉल आए। देखिए हर चीज का एक ट्रिक है। ठीक है, हमें बार बार कॉल आएगा, वो होगा। अगर ऐसे हो जाता है तो ठीक है। उसके अलावा कहीं मेरे जो रेफरेंस है, मैं इतने सालों से काम कर रहा हूँ, मेरे बहुत लोग जानते हैं, कहीं भी अगर वैकेंसीज होती है तो मैं उनको रिफर करता हूँ कि आप यहाँ पे अप्लाई करो, यहाँ पे ऐसे करो या वैसे करो। ये भी है। और कुछ ऐसे भी हैं कि मैंने क्या रखा है कि कुछ ऐसे भी स्टूडेंट थे जिन्होंने काम किया और अच्छा मेहनत कर रहे थे और वो परेशान, तो मैंने उनको अपने साथ अपनी कंपनी में अपने ही नीचे रखा है। और बताओ, मेरे साथ ही काम करते हैं, वो मेरे साथ रह रहे हैं, सीख रहे हैं। ठीक है, मेरे साथ रह रहे हैं, सीख रहे हैं।
ये तो है।
तो ऐसे तीन चार बच्चे हैं, तीन चार स्टूडेंट हैं जिनको मैंने अपनी कंपनी में है। तो मैं बस, तो ये तो पूरा फुल सपोर्ट है, अब इससे ज्यादा क्या सपोर्ट हो सकता है।
राइट राइट सर, ये तो बहुत सपोर्ट है।
<laughs> मैंने तो अपने साथ ही रख लिया। हाँ, ठीक है, तो ये सारी चीजें हैं। और ऑलमोस्ट मैंने देखा है कि जितने भी स्टूडेंट हैं अगर हैं तो लगभग लगभग eighty two eighty five percent या नाइन्टी परसेंट सबकी जॉब हो जाती है, कोई इशू नहीं होता।
राइट।
हाँ।
सो सर इसके बाद लाइक आपके पॉइंट ऑफ व्यू से कोई चीज आप जो ऐड ऑन करना चाहते हैं बच्चों के लिए?
अभी देखिए एड ऑन का क्या है कि एड ऑन तो अभी वैसा कुछ है नहीं, बस मैं यही कहना चाहूंगा कि अभी जो है एसएपी का बहुत ही अच्छा ग्रोथ है, अभी भी अगर लेट नहीं हुआ है। और हर वो बंदा, चाहे वो सीए हो या सीएमए हो या फिर बीकॉम हो या एमबीए हो या बीबीए हो, अगर अपने करियर को बूम करना चाहते हैं तो कुछ हमें एक्स्ट्रा एक्टिविटी करनी पड़ेगी, ठीक है।
Right right.
और लोग बोलते हैं ना कि टेक्निकल बनो, ठीक है, तो क्योंकि टेक्निकल का डिमांड हर जगह है, ठीक है, तो कहीं ना कहीं इस टाइप का करके जो है एक तरह से टेक्निकली हम हो सकते हैं, ठीक है। सॉफ्टवेयर इंजीनियर का आपको वो लग जाएगा टैग, ठीक है। Then उसके बाद आप यहाँ पे एक अच्छी लाइफ स्टाइल है, एक अच्छा इनकम है, आप थोड़ा सा मेहनत कर लो, ज्यादा नहीं, अगर मैं बात करूं तो ज्यादा नहीं, आप सिर्फ टू ईयर आप अपने आप को मेहनत कर लोगे तो मैं ये कह सकता हूँ कि, अ, मैं ये कह सकता हूँ कि आप हंड्रेड एंड वन परसेंट आप अपने करियर को बहुत अच्छा ग्रोथ कर सकते हो। फिर आपको पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं है, फिर आप आगे ही बढ़ते जाओगे। और साथ ही साथ क्या है कि जो भी कंसल्टेंट है ना, अगर कंसल्टेंट है उनको अगर फोर ईयर फाइव ईयर या मोर देन फाइव ईयर या एट ईयर ऑफ एक्सपीरियंस है तो एक्सपोजर है बाहर जाने के। बाहर जाने का एक्सपोजर का मतलब ये है कि आपको किसी से कुछ वो चीज या किसी से वो नहीं लगवाने की जरूरत है कि आप रेफरेंस लगाने की जरूरत नहीं, आप चले जाओगे, आप इतने हो जाओगे कैपेबल कि बाहर में भी जॉब है, अपॉर्चुनिटीज हैं, आप तुरंत अप्लाई करो इंडिविजुअली और आपका होगा हंड्रेड एंड वन परसेंट मैं लिख के दे रहा हूँ, ठीक है। तो बाहर जाने की भी अपॉर्चुनिटीज हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मेरे जानने वाले हैं या फिर मेरे साथ वाले हैं जो भी यूएस में हैं, यूके में हैं, ठीक है, दुबई में हैं, तो सबकी अपनी अपनी चॉइस है, तो ये सारी चांस चांसेस भी हैं। तो और सबसे अच्छा एक चीज़ और मैं बताना चाह रहा हूँ कि देखिए अभी क्या है कि मैंने आपको एक बात बताई कि एसएपी का एक वो आया है कि एसएपी का मतलब अभी कुछ दिन पहले एक न्यूज़ आया था, एसएपी क्या करे, ईसीसी को अब वो सपोर्ट देना बंद करेगी। That Means कि अब कुछ समय बाद क्या होगा कि सारे के सारे जो कंपनी आज तक ईसीसी पे यूज काम कर रही हैं उनको माइग्रेशन करवाना पड़ेगा, उनको मूव होना ही पड़ेगा ईसीसी से एस फोर हाना में।
Right. कंपलसरी मूव होना पड़ेगा।
और पता है क्या है, माइग्रेशन कौन करेगा, जिसको एसएपी का नॉलेज होगा, ठीक है। और जो माइग्रेशन आज का किया हुआ, आज का जो सीखा हुआ रहेगा ना, आने वाले दो सालों में जब ट्वेंटी फाइव में वो देना सपोर्ट बंद कर देगी तो कंपनीज क्या करेगी, खोजेगी ऐसे बंदों को कि जो माइग्रेशन किए हैं बताओ, ठीक है। उस समय क्या होगा कि आप जितना पैकेज मांगोगे कंपनी देगी, ठीक है।
मैंने तो माइग्रेशन कर लिया एक। <laughs>
<laughs> तो बहुत अच्छा किया, नहीं आपके लिए बिल्ड हो गया, आप आपने माइग्रेशन किया होगा तो एक नया टूल आया माइग्रेशन कॉकपिट, ठीक है।
हाँ, यूज किया है।
तो एक नया टूल है ये, हाँ बहुत कम लोग जानते हैं, वो अच्छा है वैसे, वो मैंने भी अभी किया है। तो वो भी बहुत अच्छा है। तो ये सारी चीजें जो अब आप कर लोगे ना तो आपकी बिल्ड हो जाएगी स्किल। उस समय बाद ज्यादा नहीं, आप एक दो साल और देखो, फिर उसके बाद देखोगे क्या कि माइग्रेशन वालों का होड़ मचने वाला है। ठीक है, अपॉर्चुनिटीज ही अपॉर्चुनिटीज होंगी, कंपनियाँ खोजेंगी आपको।
राइट राइट।
और वैसे भी आपको पता है कि एसएपी में अपॉर्चुनिटीज बहुत हैं। एक बार आप आज अगर मैं अपना सीवी अपडेट कर दूँ ना, ठीक है, तो एक दिन में कम से कम मिनिमम ट्वेंटी कॉल आते हैं। और वो भी कॉल आएँगे कम से कम, हाँ वो भी कॉल आएँगे कम से कम थ्री मंथ तक, मतलब आज अगर अपडेट करूँगा तो।
ये सर वो तो आते हैं।
तो इससे पता चलता है कि मार्केट में अपॉर्चुनिटीज कितनी है, लोग नहीं है यहाँ पे।
राइट।
तो मुझे तो स्पेशली जाके डीएक्टिवेट करना होता है कि भाई डीएक्टिवेट, अब कॉल मत करो, कहीं हूँ मैं भी कर रहा हूँ काम अभी, अभी चेंज नहीं करना है, ये एक पोजीशन हो गया है।
राइट। मेरे पास भी सर कॉल्स आने अ, मतलब जब से मेरे एसेंचर में वन ईयर कंप्लीट हो गया है तो मेरे पास आईबीएम, डिलाइट, केपीएमजी इन सबसे कॉल्स आने स्टार्ट हो गए हैं, जैसे एसएपी प्रोफाइल के लिए।
हाँ। हम्म वो आने लगते हैं वो। हाँ, वो आने लगते हैं, बहुत कॉल आएँगे। ठीक है, तो बस यही है।
तो ये सारी चीजें एंड एक चीज और लाइक कि अगर सैलरी पैकेज की बात करें कि as a B com fresher अगर कोई बच्चा स्टार्ट करता है तो चार से पाँच लाख का पैकेज कम से कम उसको मिल सकता है, राइट?
हाँ, अभी जो देखो मार्केट में स्टैंडर्ड चल रहा है, जो मैं तो इसी फील्ड से हूँ, मेरे को पता है क्या स्टैंडर्ड है, तो फोर पॉइंट फाइव हो गया, वो अभी स्टैंडर्ड चल रहा है।
राइट।
ठीक है। और अगर हम एक्सपीरियंस की बात करें तो मैंने ऐसे लोगों को भी जानता हूँ जो मिनिमम अभी डेढ़ साल में, one year six six month में होता क्या है कि अ, वो एटी थाउजेंड पर मंथ पे है। ये बहुत अच्छा ग्रोथ है डेढ़ साल में। ऐसी कौन सी जो, मैं तो सिंपल कहता हूँ कि ऐसा कौन सा होगा डेढ़ साल में वो इतना हो। मैंने ऐसे भी लोगों को देखा है कि टू ईयर ऑफ एक्सपीरियंस है।
और अब अब मेरा ही एग्जांपल ले लो सर, मैं जेनपैक्ट से एसेंचर में मेरा डबल पैकेज हो गया।
हाँ हाँ। हाँ हाँ, आप ही का सही था, आप भी उनमें से एक हो।
ऐसे। हाँ।
ठीक है, तो और भी हैं बहुत सारे लोग। तो देखो, होता क्या है ना कि एक बार स्टार्टिंग हमने कर लिया तो मैंने देखा है कि एसएपी में अगर कोई थ्री ईयर भी अगर उसने काम कर लिया हो ना, तो आसानी से वो वन लाख रुपीस मतलब अपनी सैलरी तक पहुँच सकता है वो।
ये सकता है।
हाँ, आराम से पहुँच जाएगा, कोई इशू नहीं है। ठीक है।
Okay sir. So hope so कि बच्चों के सारे डाउट्स क्लियर हो गए हों। अगर आपके पास कोई भी डाउट्स है या कोर्स कैरिकुलम जानना है, आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो या वीडियो के आप कमेंट में भी आप अपना कमेंट डाल सकते हो।
बिल्कुल हाँ।
I will try to reply you as soon as possible. और बैच इसी मंथ से स्टार्ट होने वाली है, नेक्स्ट वीक से। सो प्लीज आप सब अपने लाइफ को लेके सीरियस हो एंड आप एसएपी का कोर्स ज्वाइन करो। फ्यूचर में बहुत अच्छी अर्निंग है। होप सो कि आपको ये वीडियो बहुत मोटिवेशन दे और इन्फॉर्मेशन दे।
और हाँ रोहन, मैं एक चीज और ऐड करना चाहूँगा कि जो हमारी जो ट्रेनिंग होगी, आपको भी पता है पहले भी होती थी और अभी भी होती है, ये जो हमारी ट्रेनिंग होगी, स्पेशली मैं उन स्टूडेंट्स की बात कर रहा हूँ जो अभी ये सोच रहे हैं करने के लिए, हमारी जो ट्रेनिंग बाकी अदर इंस्टीट्यूट के थ्रू की जैसे नहीं होगी कि एक ये कंटेंट है, ये हम पढ़ाते चले गए, आए पढ़ाने और वो गो थ्रू करते जा रहे हैं, मतलब वो टेप रिकॉर्डिंग की तरह। मैं हमारी जो भी ट्रेनिंग होती है वो लाइव ट्रेनिंग होती है, यानी जो मैंने फेस किया है अपने last eight year of experience में, ठीक है, या फिर जो भी मैंने जब मैं फर्स्ट डे में गया था क्लाइंट के पास तो किस किस टाइप के इश्यूज आए थे, मुझे क्या करना पड़ा था, कब मुझे <clears throat> कब मुझे कौन से स्टेज पे कौन सा डॉक्यूमेंट बनाना पड़ा, या कौन से कब मुझे यूएटी करने की जरूरत पड़ी, कौन कौन से चैलेंजेस आए थे, मैं सारे के सारे रियल जो होता है वो हमारे तरफ से जो रियल एक्सपीरियंस होगा मैं उसे शेयर करता हूँ। और वही जो होता है क्या है कि मार्केट में स्पेशल काम आता है।
सर
ऐसे तो हम पढ़ लेंगे कहीं से भी कुछ भी, ये रियल एक्सपीरियंस जल्दी कोई नहीं दे पाता।
सर मैंने भी दो दो यूएटी फाइल किया है, मेरे को सपोर्ट प्रोजेक्ट मिला है, तो दो यूएटी मैंने भी फाइनल फाइल किया है अभी क्लाइंट।
ठीक है, और हम्म, अच्छा अच्छा, हम्म, सही है सही है। तो देखिए ये तो पार्ट ऑफ लाइफ, ये तो अब एसएपी में है तो खैर सबको करना पड़ेगा, तभी आपने दो किया है तभी और भी करना पड़ेगा, लेकिन एटलीस्ट आपने किया बहुत अच्छा है।
हाँ अभी स्टार्ट हुआ है लास्ट वीक से, लास्ट वीक से स्टार्ट हुआ है।
हाँ बहुत अच्छा है। तो ये सारी चीजें हैं, तो जो भी मेरी ट्रेनिंग होगी ना वो लाइव ट्रेनिंग होगी, जो मेरा पास्ट एक्सपीरियंस है। ऐसा कोई प्री मॉड्यूल या प्री शेड्यूल नहीं है कि बस ये गए और इस तरह से पढ़ाना हमने शुरू किया, रेडियो की तरह स्टार्ट हुए और वो हम खत्म हो गए। ठीक है, क्योंकि हमारा मेन मोटिव ये नहीं है कि हमें मतलब सिर्फ पढ़ाना है, जबकि मेन मोटिव हमारा ये है कि हमें बच्चों को एक अच्छा करियर देना है।
राइट.
मैं चाहूंगा कि मेरे जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो भी हो एक अच्छे करियर के साथ हो, आज नहीं तो कल वो मुझे याद करें। और एसएपी की दुनिया बहुत छोटी है, ठीक है, और ये हंड्रेड एंड वन परसेंट है कि मेरा पढ़ाया हुआ लड़का वो घूम फिर करके वो मुझे मिलेगा, और वो मिलते ही है। ठीक है, क्योंकि दुनिया बहुत छोटी है एसएपी की, बहुत कम लोग हैं अभी मार्केट में, इसलिए।
Right.
ठीक है रोहन, यस।
Thank you sir.
तो ठीक है sir, okay, so let's start the another batch with the new zeal और न्यू उसके साथ फिर से एक और करते हैं।
Thank you sir.
ठीक है, और फुल एकदम ठीक है, ओके, चलो फिर bye, take care, bye bye, take care.
Yes sir. Okay bye bye sir. Take care.